नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। कर्नाटक जीत गया। जी हाँ, यह जीत दरअसल कर्नाटक की है। कर्नाटक कन्नडिगा अस्मिता की जीत है और उससे बड़ी बात, कर्नाटक के मतदाता जो पिछले पाँच सालों में लगातार कह रहे हैं उसकी जीत है। और शायद यह जीत मोदी सरकार के लिए बहुत भारी पड़ने वाली है। इसका सीधा सीधा असर 2024 के चुनाव पे पड़ेगा और उससे पहले जो अन्य राज्यों में चुनाव होने हैं वहां भी विपक्षी दलों को मजबूत संबल देगी कर्नाटक की यह जीत। एक बात दोस्तों जो बहुत ध्यान देने वाली है कि जीत का जो जश्न मन रहा है वह निश्चित तौर पर बहुत बड़ी जीत की ओर इशारा तो कर ही रहा है, लेकिन साथ ही साथ ध्यान दीजिए भारतीय जनता पार्टी को जो करारी हार मिली है लेकिन उसका वोट प्रतिशत ज़्यादा नहीं गिरा है और यह बहुत अलग संकेत दे रहा है। लेकिन इसी के साथ साथ जो कांग्रेस की जीत है उसमें जो राष्ट्रीय नेतृत्व और ख़ास तौर से राहुल गांधी की जो भारत जोड़ो यात्रा चली, जिस तरह से उसने पूरे कर्नाटक को कवर किया, वहां से जो उसके संगठन को बेस मिला और इसके बाद प्रियंका गांधी और कांग्रेस के अध्यक्ष, जी हाँ कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जो खुद कर्नाटक से आते हैं, दलित मूल के हैं और उनकी जो अपील है निश्चित तौर पर वह एक बहुत बड़ा कैटलिस्ट उसने अपनाया, एक कैटलिस्ट बनी यह पूरी भूमिका। लेकिन साथ ही साथ सिद्धारमैया और डी के शिवकुमार का साथ साथ आना शायद यह संकेत दे रहा है कि जमीन के मुद्दों पर जो कांग्रेस की पकड़ रही और जो वो तैयार नहीं हुई भारतीय जनता पार्टी की पिच पर बैटिंग करने के लिए, शायद इसे कर्नाटक के मतदाताओं ने स्वीकार किया और उनके पक्ष में वोट दिया। इसी से जुड़ा एक बहुत बुनियादी सवाल है, क्योंकि जब मैं ग्राउंड रिपोर्ट कर रही थी कर्नाटक से तो सारे लोग एक चीज़ पूछ रहे थे कि हम आपके जैसे नहीं हैं, हम यानी दक्षिण भारत के लोग। हम सब जानते हैं कि कर्नाटक किस तरह से भारतीय जनता पार्टी के लिए लंबे समय से एक प्रयोगस्थली रहा है दूसरे ढंग के हिंदुत्व का। हम सब ने देखा, दुनिया ने देखा कि किस तरह से हिजाब के मसले को एक पूरी तरह से फेक ढंग से, झूठे ढंग से प्रचारित प्रसारित कर कर बड़े पैमाने पर मुस्लिम लड़कियों को पढ़ने से वंचित करने की साजिश की गई, किस तरह से हलाल को मुद्दा बनाया गया। लेकिन इन सब का जवाब जिस तरह से ज़मीन पर मिला है, और ख़ास तौर पर ध्यान दीजिए जो कोस्टल कर्नाटक कर्नाटका का परिणाम है, उस इलाके में जहाँ भारतीय जनता पार्टी को पिछली बार 19 सीटें मिली थीं, वहाँ पर कांग्रेस की पैठ बनाना बहुत साफ संकेत है कि वहाँ के लोग, वहाँ के मतदाता, जिनसे हमने जब बात की वह खुलकर बोल रहे थे कि वे थक गए हैं इस हिंदू मुसलमान की राजनीति से, क्योंकि वहाँ पर बड़े पैमाने पर अर्थव्यवस्था संकट में है। यह जो कोस्टल बेल्ट है कर्नाटक की, जो आप नक्शे में दिखाई दे रही है, यहाँ पर जो आम आबादी है तुलनात्मक रूप से यह संपन्न है। बड़े पैमाने पर मछुआरा समाज रहता है यहाँ पर, बड़े पैमाने पर व्यापार चलता है यहाँ पर। यहाँ की अर्थव्यवस्था बहुत बड़े पैमाने पर गल्फ इकॉनमी से जुड़ी हुई है। यहाँ पर मुसलमान समाज बड़े पैमाने पर गल्फ में जाता है, बाकी समाज भी गल्फ में जाता है और वहाँ से यहाँ पर आय आती है। विकास का एक बड़ा चैनल है ये, जिसे पिछले पाँच सालों में रोकने थामने की कोशिश हुई और इसके खिलाफ कम से कम एक हिस्से ने वोट दिया। इसे भी निर्णायक वोट के तौर पर देखना और शायद आने वाले दिनों में कर्नाटक की राजनीति किस तरह से चेंज होगी, किस तरह से ये सवाल मुख्य सवाल में तब्दील होंगे, इस पर हमारी आपके साथ नजर बनी रहेगी। इसी के साथ साथ ध्यान दीजिए कि जो छह हिस्सों में कर्नाटक को बांटा जाता है, तकरीबन सारे हिस्सों में कांग्रेस ने तुलनात्मक रूप से अच्छा प्रदर्शन किया है, कुछ जगह बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है, लेकिन यही जो चिंता का विषय है वह जनता दल सेकुलर का घटता वोट बैंक है, घटती वोटों की संख्या है, घटती सीटों की संख्या है। और शायद आपको याद हो, मैं याद दिलाऊं कि मैं बार-बार कह रही थी जमीन से भी कि अगर जनता दल सेकुलर उसका वोट प्रतिशत घटता है तो वह किसको फायदा पहुंचाएगा और क्या यह जनता दल सेकुलर के लिए उत्तर प्रदेश की बहुजन समाज पार्टी वाला क्षण होगा, क्योंकि हमने देखा था कि उत्तर प्रदेश के चुनाव में बहुजन समाज पार्टी का वोट शेयर कितना खिसका था, वहां पर वह खिसक के गया भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में बैठाने के लिए। और यहाँ बड़े पैमाने पर जो उसके स्ट्रांग होल्ड्स हैं, जो वोक्कलिगा समाज का बहुत स्ट्रांग होल्ड है, खास तौर से सेंट्रल कर्नाटका में, खास तौर से हासन मैसूर वाला जो पूरा इलाका है, वहाँ पर बड़ी तेज गिरावट हुई है जनता दल सेकुलर के वोट बैंक में। और शायद कर्नाटक की राजनीति में इस क्षेत्रीय दल का इस तरह से कम होना, उसका कद कम होना कर्नाटक की जनता के लिए चिंता का विषय हो सकता है। इसी के साथ साथ देखिए दो अलग-अलग हिस्से कर्नाटक के, यह हिस्सा है हैदराबाद कर्नाटका और यह हिस्सा है मुंबई कर्नाटका। ये दोनों महाराष्ट्र से जुड़ा हुआ एक इलाका है, एक इलाका तेलंगाना से जुड़ा हुआ इलाका है। इन दोनों ही इलाकों में जिस तरह के समीकरण हुए, जो आपको रंग दिखाई दे रहे हैं, वे अपने आप में इसकी राजनीतिक कहानी कहने के लिए काफी हैं। यहाँ पर जो एक और बहुत अहम मुद्दा उठा था, खास तौर से हैदराबाद कर्नाटका में, वह था कन्नड़ भाषा को लेकर। हम सब देख रहे हैं कि पूरे देश में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी एक रंग, एक सोच, एक भाषा को प्रचारित कर रही है। यह दरअसल दक्षिण भारत के तमाम राज्यों के लिए बहुत तकलीफदेह है। इसे लेकर लोग बोल रहे थे क्योंकि उन्हें अपनी मातृभाषा कन्नड़ से प्रेम है और यह एक अहम मुद्दा यहाँ बना। एक बात बहुत साफ-साफ, बेंगलुरु, जी हाँ, ये जो पूरा का पूरा इलाका आपको दिखाई दे रहा है, इसमें जो विधानसभाएं हैं, इनमें कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच तगड़ी टक्कर हुई। यह तगड़ी टक्कर दरअसल सड़क पर भी दिखाई दे रही थी। एक तरफ मोदी जी का ग्रैंड फिनाले वाला रोड शो चल रहा था, जिसमें करोड़ों रुपए खर्च हुए, करोड़ों रुपए के फूल वर्षा हुई। वहीं दूसरी तरफ कर्नाटक में इस इलाके में राहुल गांधी सहित भारतीय जनता पार्टी के बरक्स जो लोग खड़े हुए थे कांग्रेस के, उन्होंने डोर टू डोर कैंपेन या राहुल गांधी का कभी बस में सवारी करना, कभी ऑटो और स्कूटर के पीछे सवारी करना, यानी दो अल्टरनेटिव पॉलिटिकल पावर्स के सेंटर सामने आए थे। और यहाँ पर बहुत रस्साकशी के बाद कांग्रेस अपनी ज़मीन कायम कर पाई और शायद यह बहुत बड़ी डिफीट है मोदी जी के लिए, पर्सनली मोदी जी के लिए, क्योंकि यहाँ का चुनाव मोदी जी ने अपने नाम, अपने चेहरे और अपने ग्रैंड रोड शो और भव्य दिव्य रैलियों के आधार पर किया था। एक बात कम से कम इस पूरे इलाके का जो चुनाव प्रचार है वह बता रहा है कि शायद लोग सिर्फ ग्रैंड, भव्य, दिव्य और सिर्फ बजरंग बली और बजरंग दल पर वोट नहीं देते। दोस्तों, कर्नाटक का चुनाव एक बात बहुत साफ इशारा कर रहा है कि 2024 उस तरह से आसान नहीं है भारतीय जनता पार्टी के लिए जिस तरह से कॉरपोरेट मीडिया या बाकी प्रचार तंत्र दिखा रहा है, क्योंकि यहाँ पर जब बुनियादी मुद्दे मजबूत होकर सामने आते हैं तब जनता सही विकल्प को चुनती है। एक बात और जो ध्यान से देखिए कि इस समय, जिस समय मैं आपसे बात कर रही हूँ, पाँच राज्य सीधे-सीधे भाजपा शासित हैं, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, गुजरात और हरियाणा। एक अलायंस में है यानी गठबंधन में महाराष्ट्र। चार राज्य कांग्रेस के पास हैं, जिसमें हम कर्नाटक मान ही रहे हैं, राजस्थान है, छत्तीसगढ़ है, हिमाचल है और एक गठबंधन के साथ झारखंड। और अब आप देखिए कि जो छह राज्य भाजपा से बाहर हैं वह है पंजाब, बिहार, पश्चिम बंगाल, तेलंगाना, तमिलनाडु और केरल। और दो राज्य जो दोनों जगह नहीं हैं उसे आप उड़ीसा और आंध्र प्रदेश दे सकते हैं। और जो केंद्र शासित राज्य हैं दिल्ली, वह आपके पास है और जो पुडुचेरी है वह एनडीए के पास है। इसी तरह से आप देखिए कि जम्मू कश्मीर में वहाँ पर कोई विधानसभा नहीं है। और इसके साथ-साथ इस क्रम को अगर आप देखिए, इन तमाम राज्यों के नाम अगर आप याद रखें तो कर्नाटक का परिणाम एक चीज़ बता रहा है कि जिन दो अहम राज्यों में चुनाव अभी होने हैं, दो तीन राज्यों में, 2024 से जो पहले चुनाव होने हैं, अगर वहाँ विपक्ष मजबूत होकर अपनी पहरेदारी करता है, अपनी दावेदारी करता है, तो 2024 का जो पूरा दृश्य है वह बदल सकता है। और एक बात आखिर में और, मुझे लगता है कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने बजरंग दल को बजरंग बली से जोड़ा और कांग्रेस उसमें बैकफुट में नहीं गई, यानी डिफेंस में नहीं गई, उसने खुलकर कहा कि बजरंग बली और बजरंग दल में अंतर है। शायद इस तरह की राजनीतिक दृढ़ता तमाम सांप्रदायिक मामलों में बेहद ज़रूरी है। देश की जनता अमन और चैन और विकास के लिए वोट देना चाहती है। शुक्रिया।